अगर आप जानना चाहते हैं कि मई मंथ में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है, क्या आपके पार्टनर की एनर्जीज होंगी, कैसे छोटी छोटी सी चीज़ों का ख्याल रख के आप मई मंथ की एनर्जीज़ को बेहतर कर सकते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी आपकी रीडिंग शुरू करते हैं। चलिए टॉरस, आप लोगों के लिए देखें मई 2023 में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट में आपके पार्टनर की एनर्जीज देखेंगे एंड थर्ड सेट में हम देखेंगे कि फाइनली मई मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं टॉरस, और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं eight of cups reverse and the phoenix. और ये कार्ड्स कहते हैं कि पीछे किसी भी चीज़ को छोड़कर अगर आप आगे बढ़े तो कहीं मई स्टार्टिंग में या फिर कुछ टाइम से आप उसी चीज़ के पास वापस आना चाह रहे हैं। ये सबके लिए थोड़ा-थोड़ा डिफ़र करेगा क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। कुछ के लिए हो सकता है कि किसी पुराने रिलेशनशिप को छोड़कर आप आगे बढ़े थे तो उसके पास आप वापस जाना चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि करंट रिलेशनशिप में अगर आप हैं तो उसको छोड़कर आप आगे बढ़े थे। कुछ के लिए कोई जगह हो सकती है, कुछ के लिए कोई आदत हो सकती है, कोई ज़िद हो सकती है। अगेन किसी भी चीज़ को छोड़कर आप आगे बढ़े, वापस आना चाह रहे हैं। द फिनिक्स का कार्ड कहता है नए तरीके से चीज़ों को शुरू करना चाहते हैं। देखिए इस कार्ड में new phase, rekindle, renew, transformation लिखा हुआ है, ग्रोथ, चेंज्ड माइंड भी लिखा हुआ है। तो कहीं देखिए किसी चीज़ को लेकर अगर आप बहुत फिक्सेटेड हो रहे थे, जैसे कि अभी मैंने आपको कहा कि किसी चीज़ को लेकर एक ज़िद आपने पकड़ी हुई थी, तो कहीं आपका मन, आपका माइंड भी बदलता हुआ दिख रहा है। थोड़ी सी एक फ्लेक्सिबिलिटी या फिर थोड़ा सा एक चेंजेस आपके थॉट प्रोसेस, बिहेवियर या फिर आपके एक्शंस में रहता हुआ दिख रहा है। और देखिए जिस भी चीज़ के पास आप वापस आ रहे हैं या जो भी आपकी एनर्जीज़ हैं, कहीं मई मंथ में एक अनफेयर एनर्जीज़, किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके का इनजस्टिस आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। यहाँ पर फाइव ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि अगेन आपको ऐसे लग सकता है या तो आप इतना रिलेशनशिप में फेयर अपने पार्टनर के साथ नहीं रहे, आपकी तरफ से कुछ गलत बातें हुई, कुछ अनफेयर चीज़ें हुई, या फिर कुछ टॉरस को ऐसा लग सकता है कि आपके पार्टनर आपके लिए या फिर इस रिलेशनशिप के लिए उतना फेयर नहीं रहे। और कुछ के लिए सर्कमस्टांसेस, सिचुएशंस हो सकती हैं जिसकी वजह से एक इनजस्टिस आप महसूस कर रहे हैं। और देखिए आई लाइक यू का कार्ड एक दो चीज़ें कहता है। कुछ के लिए हो सकता है कि जो भी सरफेस लेवल के लिए एक अनफेयर एनर्जीज आप महसूस कर रहे हैं, डीपर लेवल के लिए पार्टनर के लिए आपके मन में बहुत फीलिंग्स हैं, इमोशंस हैं, या फिर आप अपने पार्टनर को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि अपने माइंड को डिस्ट्रैक्ट करने के लिए आप और लोगों से कनेक्ट कर रहे हैं, आप और लोगों से मिल रहे हैं।
कुछ के लिए हो सकता है कि कहीं आपने पार्टनर के अलावा और लोगों से पीछे बात करी और इसी वजह से एक अनफेयर एनर्जीज आप महसूस कर रहे हैं। देखिए, ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। आई लाइक यू के कार्ड में लिखा हुआ है someone likes you, romance is blooming, fun, flirting, want a date. तो आप डेट या तो अपने पार्टनर के साथ करना चाह रहे हैं या फिर किसी और इंसान के साथ करना चाह रहे हैं और लोगों से कनेक्ट करना चाह रहे हैं। सबके लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। कुछ के लिए हो सकता है सिंपली आप अपने माइंड को डिस्ट्रैक्ट करना चाह रहे हैं, क्योंकि देखिए सरफेस लेवल के लिए हमने देखा कि आप बहुत अच्छा नहीं महसूस कर रहे हैं। एक you know आपको ऐसा लग रहा है कि मैनिपुलेटिव सी एनर्जीज़ हैं या फिर से मैं कहूँगी कि अनफेयर एनर्जीज़ हैं। और कहीं एंड में के लिए mask and knight of pentacles reverse का कार्ड कहता है कि आप एक पॉज लेते हुए दिख रहे हैं जहाँ पर आप बिल्कुल भी एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं, या मैं कह सकती हूँ कि फिर से पुरानी ज़िद या फिर पुरानी किसी चीज़ को पकड़ते हुए दिख रहे हैं। जब तक कि हंड्रेड परसेंट आप श्योर नहीं हो जाते हैं, एक सेफ्टी सिक्योरिटी नहीं महसूस करते हैं, आप आगे नहीं बढ़ना चाह रहे हैं। इन द प्रोसेस मास्क का कार्ड कहता है या तो आप अपनी true feelings, true emotions, true sentiments अपने पार्टनर को नहीं दिखा रहे हैं, या फिर कोई चीज़ आप छुपा रहे हैं, कोई चीज़ को लेकर आपने एक मास्क पहना हुआ है। देखिए इस कार्ड में लिखा हुआ है not showing true feelings, hide, personify, pretend. तो कहीं you know कुछ चीज़ें आप प्रिटेंड कर रहे हैं, रियल सेल्फ नटशेल में आप नहीं दिखा रहे हैं। ये सब टॉरस के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि आपके मन में बहुत फीलिंग्स हैं, वो आप अपने पार्टनर को नहीं दिखा रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आपके मन में फीलिंग्स नहीं हैं और आप अपने पार्टनर को कुछ और दिखा रहे हैं। तो कहीं किसी चीज़ के लिए आपके लिए देखिए एक प्रिटेंड वाली एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं, जो नहीं है उसको दिखाते हुए दिख रहे हैं। और मैं इन नटशेल ये भी कह सकती हूँ कि सच्चाई को किसी लेवल पे छुपा रहे हैं, रियल सेल्फ या रियलिटी आप नहीं अपने पार्टनर को दिखा रहे हैं। और अब देखते हैं टॉरस की आपके पार्टनर की क्या एनर्जीज हैं। तो देखिए आपके पार्टनर की कुछ टाइम से या फिर मई स्टार्टिंग में एक इमेच्योर सी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं, इमेच्योर तरीके से इमोशनल सेंटिमेंटल होते हुए दिख रहे हैं। और कहीं फिर से मैं कहूँगी बच्चों वाली एक ज़िद, बच्चों वाली एक एनर्जीज रह रही हैं। डीपर लेवल के लिए हैंड ऑफ कार्ड्स का कार्ड कहीं टेक का चांस की बात करता है, रिस्क की बात करता है, नॉट शोइंग हैंड गैम्बलिंग की बात करता है। तो हो सकता है कि आपके पार्टनर को ऐसा लग रहा है कि भाई इस रिलेशनशिप में आगे बढ़ना है तो फिर काफ़ी एक रिस्क है, चांस लेना पड़ेगा, इट्स लाइक you know जुआ खेलने वाली बात है। तो इस तरीके की एक फीलिंग मन ही मन उनको आपके लिए इस रिलेशनशिप के लिए टॉरस रह रही है।
और इसीलिए देखिए मिड मे या फिर मे मंथ में वो एक नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं। यहाँ पर एस ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड नए सिरे से चीज़ों को शुरू करना चाह रहा है और बहुत प्रैक्टिकल, बहुत रियलिस्टिक होके कहीं नए तरीके से चीज़ों को शुरू कर रहे हैं। तो देखिए हमने देखा कि कुछ टाइम से या फिर मई स्टार्टिंग में काफ़ी इमोशनल या फिर मैं कहूँगी बच्चों वाली एक इमोशंस, बच्चों वाले एक you know सेंटिमेंट्स उनके रहते हुए दिख रहे थे। तो कहीं चेंजेस उनके बिहेवियर में, उनके एटीट्यूड में, उनके एक्शंस में मिड मे के बाद से या मे मंथ में आते हुए दिख रहे हैं, जहाँ पे बहुत प्रैक्टिकल रियलिस्टिक हो रहे हैं। द चेजर का कार्ड कह रहा है कि आपको परस्यू कर रहे हैं, आपको हो सकता है किसी चीज़ के लिए कन्विंस कर रहे हैं, आपसे बात करना चाह रहे हैं, लेकिन बहुत प्रैक्टिकल रियलिस्टिक तरीके से। आपके साथ हो सकता है कि एक नई बिगनिंग चाह रहे हैं, लेकिन कॉन्क्रीट प्रैक्टिकल रियलिस्टिक लेवल पर चाहते हुए दिख रहे हैं। सिर्फ बातों से वो खुश नहीं होते हुए दिख रहे हैं। सिर्फ you know अगेन मैं कहूँगी कि अगर आपने कुछ कह दिया तो उससे वो सेटिस्फाई नहीं हो रहे हैं। उनको कॉन्क्रीट रियलिस्टिक कोई चीज़ आपकी तरफ से चाहिए या फिर इस रिलेशनशिप में चाहिए। और देखिए कहीं एंड मे में या फिर मे मंथ में हो सकता है, इसीलिए वो ज़्यादा लोगों से कनेक्ट कर रहे हैं, ज़्यादा लोगों से बातचीत कर रहे हैं, कहीं ज़्यादा सोशलाइज कर रहे हैं। और कीज़ ऑन अ रिंग का कार्ड भी कहता है कि मैनी ऑप्शंस, डिसीजन, कहीं you know और ऑप्शंस अपने एक्सप्लोर कर रहे हैं। नटशेल में देखिए यहाँ पे सब टॉरस के पार्टनर के लिए नहीं होगा कि वो और ऑप्शंस को एक्सप्लोर कर रहे हैं, कुछ के लिए हालांकि हो भी सकता है। ब्रॉडर लेवल के लिए ये कार्ड्स कहते हैं कि वो ज़्यादा लोगों से इंटरैक्ट कर रहे हैं, ज़्यादा लोगों से बात कर रहे हैं, ज़्यादा लोगों से मिल रहे हैं। और अब देखते हैं टॉरस की मे मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए मे मंथ के लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं love call and high priestess. और ये कार्ड्स बहुत ही क्लियरली कहते हैं कि मन ही मन अगर आप दोनों के बीच में बहुत टाइम से बातचीत नहीं हो रही, कुछ इश्यूज, कुछ मसले चल रहे हैं, तो आप लोग एक दूसरे से बात करना चाह रहे हैं, चीज़ों को रिजॉल्व करना चाह रहे हैं, you know चीज़ों को सॉल्व करना चाह रहे हैं। लेकिन सरफेस लेवल के लिए या तो ऐसा हो सकता है कि पहले कौन, you know पहले आप, ये पहले आप, इस चक्कर में आप लोगों की बातचीत नहीं हो रही है। तो देखिए फिर से डीपर लेवल के लिए आप दोनों ही एक दूसरे से कनेक्ट करना चाह रहे हैं, दिल की बातें, दिल की इमोशंस, दिल की फीलिंग्स शेयर करना चाह रहे हैं, लेकिन सरफेस लेवल के लिए कहीं इस डायरेक्शन में एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं। हो सकता है कि आप लोग इम्पल्सिव नहीं होना चाह रहे हैं, जल्दबाजी नहीं करना चाह रहे हैं, थोड़ा सा विड्रॉ करते हुए दिख रहे हैं। और कहीं मिड मंथ तक के लिए इमोशनल होते हुए दिख रहे हैं। आप दोनों में से किसी एक की भी एनर्जीज हो सकती हैं, आप दोनों की भी हो सकती हैं, जहाँ पे मूड स्विंग्स हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा you know emotionally up and down आपकी फीलिंग्स होती हुई दिख रही हैं। एंड डीपर लेवल के लिए हीलिंग हार्ट का कार्ड कहता है कि जो भी इश्यूज मसले रहे उनसे हील अपने आप को आप दोनों ही करना चाह रहे हैं। कहीं you know चीज़ों को सॉल्व करना चाह रहे हैं, लेकिन खुद को भी कैसे हील करें इस पे फोकस रहता हुआ दिख रहा है। और इसीलिए देखिए four of pentacles reverse and self indulgence के कार्ड्स कहते हैं कि किसी भी चीज़ को लेकर अगर ज़िद पकड़ी हुई थी तो उसको भी लेट गो करना चाह रहे हैं या फिर लेट गो करने की कोशिश कर रहे हैं। ये आप लोगों को समझ में आ रहा होगा कि बहुत फिक्सेटेड होके, बहुत ज़्यादा रिजिड होके चीज़ें नहीं सॉल्व होंगी, इश्यूज़ और मसले होंगे। हालांकि टॉरस आपके लिए देखें तो कहीं एंड मे में आप तो बहुत ही रिजिड होते हुए दिख रहे हैं, तो हो सकता है कि एनर्जीज आपके पार्टनर की हैं और कहीं सेल्फ इंटेलिजेंस का कार्ड कहता है कि सेल्फ को प्रायोरिटाइज कर रहे हैं, सेल्फ पे बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, सेल्फ को और एनहेंस करना चाह रहे हैं। तो देखिए ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इनफैक्ट अगर आप मेरे वीडियोज़ देखें तो हर वीडियो में मैं बहुत ज़्यादा इस चीज़ को अहमियत देती हूँ कि आप अपने आप को ज़रूर प्रायोरिटाइज़ करें, लेकिन हर चीज़ में एक बैलेंस रखना टॉरस बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि कोई भी चीज़ चाहे जितनी भी अच्छी हो, जब वो ज़रूरत से ज़्यादा होती है तो फिर परेशान करती है। अगर टू मच भी सेल्फ इंडल्जेंस हो रहा है तो वो कहीं सेल्फिशनेस में बदल जाता है। एक मॉडरेट तरीके से, एक बैलेंस तरीके से सेल्फ लव हमें ज़रूर प्रैक्टिस करना चाहिए, लेकिन फिर से कहूँगी कि टू मच कोई भी चीज़ नहीं करनी चाहिए। तो इन्हीं छोटी-छोटी चीज़ों का आप ख्याल रख सकते हैं। अगर मैं पॉइंटर्स में आपको बताऊं कि you know किन चीज़ों का आप ख्याल रखें जिससे कि मे मंथ की एनर्जीज़ आप बेहतर कर पाएंगे, तो ओवर इमोशनल ना हो, ओवर सेंटिमेंटल ना हो और ओवर फिक्सेटेड, ओवर रिजिड किसी चीज़ को लेकर ना हो। और जैसे मैंने आपको अभी बताया कि सेल्फ लव प्रैक्टिस करें लेकिन ओवर ना करें, तो कोई भी चीज़ ओवर मे मंथ में आप ना करें, एक बैलेंस, एक मॉडरेट तरीके से आप ज़रूर चलें। तो ये था टॉरस आप लोगों के लिए मई 2023 की Love Tarot Reading। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।